नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi किसी एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। जैसे कि अभी हर वीडियो में बताती हूँ कि पर्वों त्योहारों का महीना चल रहा है, आपको सभी वीडियो मैं देती जा रही हूँ। दीपावली के ठीक बाद, यानी दीपावली रविवार को है, तो सोमवार के दिन somvati amavasya इस बार पड़ रहा है। क्योंकि जो वैसे तो अमावस्या के दिन ही लक्ष्मी पूजन भी होता है, पर इस बार जो दीपावली का पूजन होगा प्रदोष काल में, वो दीपावली अमावस्या जो है दोपहर दो बजकर चौवालीस मिनट से लग जाएगी। क्योंकि लक्ष्मी पूजन शाम को प्रदोष काल में होता है, तो उस समय मध्य जो है अमावस्या चलता रहेगा। उसी शुभ अमावस्या में लक्ष्मी गणेश कुबेर जी की पूजा होगी। तो जो ये दो बजकर चौवालीस मिनट पर लगने वाला जो अमावस्या है, ये दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होके और तेरह नवंबर सोमवार को दो बजकर सत्तावन मिनट पर समाप्त होगी। तो ये जो लक्ष्मी पूजन है ये संध्या काल में होगा, और जो somvati amavasya पूजन होता है वो सुबह ब्रह्म मुहूर्त से शुरू हो जाता है और फिर दो बज के सत्तावन मिनट तक, तो आप जब तक अमावस्या तिथि है तब तक आप पूजा पाठ कर सकती हैं। सोमवार को अगर कुछ घड़ी के लिए भी अमावस्या लगता है तो उसको somvati amavasya ही माना जाता है, जो कि बहुत शुभ माना जाता है। वैसे तो अभी जैसे कि अधिक मास आके चला गया, तो सभी हमसे पूछे कि हम कोई नया व्रत शुरू करें या ना करें, तो मैं सभी को बताई हूँ कि आप नया व्रत शुरू कर सकते हैं। जिनको करना है वो किए, जिनको नहीं करना है उनके पंडित जी बताए हैं नहीं करना है तो नहीं किए, लेकिन हमने बताया कि आप कर सकते हैं। लेकिन somvati amavasya में मैं आपको बता रही हूँ कि कोई भी नया व्रत नहीं शुरू करेगा। यानी जिनको somvati amavasya का व्रत करना होगा, किसी पंडित ने बताया होगा उनके कुंडली में कुछ योग ऐसा होगा कि somvati amavasya करने से मंगल दोष या कुछ भी दोष जो होते हैं वो समाप्त होते हैं मंगल पूजा करने से। और कुंडलियों में ऐसा कोई योग रहता है तो somvati amavasya सर्वश्रेष्ठ माना जाता है सुहागनों के लिए। लेकिन इस बार क्योंकि दीपावली के ठीक दूसरे दिन सोमवती पड़ रही है, परवा के दिन, इसको परवा यानी दीपावली का परवा माना जाएगा ये, तो इस दिन क्योंकि तंत्र साधना वगैरह तमाम और चीज़ें, अशुभ शक्तियाँ जो घूमती हैं, तमाम ऐसी अनिष्ट चीज़ें होती हैं जिसमें परिवार के दिन जो ये somvati amavasya पड़ रहा है, इसमें कोई नया व्रत नहीं उठाएगा। हाँ, जो पहले से व्रत कर रहे हैं वो ब्रह्म मुहूर्त से पीपल का पूजा, और जब तक ये अमावस्या तिथि है तब तक पूजा आप मतलब वैसे तो ग्यारह बजे तक कर लेना चाहिए, वैसे सब ब्रह्म मुहूर्त में ही पूजा करते हैं। तो जो पहले से पूजा कर रहे हैं वो पीपल की जितनी भी परिक्रमा लगा सकते हैं, यानी एक सौ आठ या चौवन या सत्ताईस या बारह, जो भी आपसे बन सके फेरा लगाएं। somvati amavasya पूजन करके भी मैं Asan Zindagi में डाली हूँ, उसको भी सर्च करके देख लें।
जिसके पास पीपल न रहे, यानी दूर दराज में, शहरों में है, फ्लैट में है, विदेश में है, कहीं भी, तो आप तुलसी का भी फेरा लगा सकते हैं। यानी किसी को नया व्रत शुरू नहीं करना है, तुलसी का भी फेरा लगा सकते हैं। नए व्रत में क्या होता है कि धान और पान हल्दी की गांठ रख के फेरा लगाया जाता है। पहली बार 108 फेरा लगाया ही जाता है धान पान का। उसके बाद शक्ति कम होती गई तो फेरे कम करते गए, और हम तो देखते हैं बूढ़े वृद्ध 108 बार लगाते ही हैं। जिसको somvati amavasya व्रत करना है वो आने वाले somvati amavasya यानी इंतजार करो 2024 में जब भी somvati amavasya आए। विशेषकर अगर somvati amavasya माघ महीने में पड़ता है तो अति शुभ माना जाता है। बहुत दुर्लभ होता है कि माघ महीने में जो मौनी अमावस्या होता है, जब प्रयागराज में कुंभ मेला लगता है, उस समय अगर somvati amavasya पड़ता है तो उस समय अगर नया व्रत शुरू किया जाए तो बहुत शुभ माना जाता है। तो इस बार आप कोई नया व्रत नहीं शुरू करेंगे, जो पहले से व्रत कर रहे हैं वो करेंगे। पहले बता चुकी हूँ कि पहली बार धान और पान से 108 फेरा लगाना ही चाहिए। फिर समापन के समय, यानी जब जैसे समापन करना रहता है तो उस समय भी 108 फेरा नमक का, नमक का जो ढोका होता है, ढेला, उससे लगाया जाता है। तो समापन तभी होता है जब वृद्ध हो गए या बीमार हो गए, कमज़ोर हो गए, व्रत नहीं कर पा रहे हैं, तो जब 108 फेरा लगाना होता है तो उसमें क्या होता है कि अगर आदमी कमज़ोर है, वृद्ध है, बीमार है तो 108 फेरा कैसे लगाएगा। तो उसमें क्या होता है कि आप जितना भी फेरा लगा सकें, 108 नहीं तो 54 नहीं, 27 नहीं तो 12 फेरा आप किसी तरह से लगा सके तो लगाना, एक फेरा ही या दो फेरा ही लगा सकती हैं। तो आप 108 जो नमक का जो ढेला होगा उसको आप एक पात्र में रखेंगी और उसके बाद आप जहाँ पर पूजा स्थल है, वो चाहे पीपल का हो, उसे समापन पीपल में ही करना चाहिए, शुरुआत पीपल में ही करना चाहिए। अगर पीपल जीवन में कभी भी न मिल सके तब विकल्प है तुलसी मैया, कि तुलसी का भी फेरा लगाया जा सकता है, क्योंकि तुलसी मैया कौन है? विष्णु प्रिया। और अमावस्या पूजन किसका होता है? श्री हरि विष्णु जी का। तो तुलसी मैया का पूजा करोगे तब भी वासुदेव विष्णु जी को प्राप्त हो जाएगा, और पीपल में तो साक्षात वासुदेव श्री हरि प्रकट ही रहते हैं अमावस्या के दिन। तो मैं आपको बता रही हूँ विकल्प कि जब समापन करना होता है तो क्या विकल्प है। 108 फेरा लगाना ही है, नहीं लगा पाए तो क्या करें। तो जो व्रत करता है, जो उद्यापन कर रहे हैं, वो एक जगह बैठ जाएंगे और एक कोई भी और व्यक्ति को संकल्प लेवा देंगे, जो स्वस्थ व्यक्ति है उसको संकल्प लेवा देंगे, वो चाहे पुरुष हो, महिला हो, पति हो, नाती हो, कोई भी हो, संकल्प लेवा दें कि हमारा 108 फेरा ये व्यक्ति कर रहा है। और एक धागे से, यानी एक धागा रहेगा, तो आप पकड़े रहोगी और पेड़ में वो धागा बंधा रहेगा नीचे से, तो वो व्यक्ति जब फेरा लगाएगा तो ये मानता रहेगा कि आप ही फेरा लगा रहे हो। और फेरा लगाने के बाद जो पुण्य फल होगा, यानी अक्षत, फूल, जल सब लेकर दोनों हाथ में फिर आपके हाथ में संकल्प करते हुए डाल देंगे कि ये फेरा आपने लगाया है और आप उस अक्षत और सभी पुष्प और पानी को पीपल में डाल देंगे। तो ये विकल्प है जो 108 फेरा न लगा सकें। आपको मैं somvati amavasya के बारे में बता रही हूँ। इस बार somvati amavasya पर्व पर कई दुर्लभ शुभ योग भी हैं, जैसे सौभाग्य योग भी है। सौभाग्य योग सुबह से शुरू होकर दोपहर 3 बजे तक रहेगा। फिर शोभन योग लग जाएगा, शोभन योग पूरे दिन रहेगा। फिर रात्रि तक लगेगा सर्वार्थ सिद्धि योग। इन योगों में स्नान, दान, पूजा पाठ, जप, सभी क्रियाएं जो हैं, जो की जाती हैं क्रियाएं, इनका फल कई गुना बढ़ जाता है। तो अमावस्या के दिन जब कोई भी पूजा हो, जैसे पूर्णिमा का जो पूजा होता है, जैसे कि मद्रास में जब वट सावित्री को पूर्णिमा को पूजा होता है, तब भी पितरों का तर्पण किया जाता है, यानी पूर्णिमा पर भी, जबकि पूर्णिमा तिथि देवताओं के लिए है। अमावस्या पर भी अगर कोई भी अमावस्या के विशेष पूजन है, जैसे वट सावित्री, somvati amavasya, कुछ भी, तो इसमें पितर पूजा का भी सबसे पहले मान्य है। पहले पितर तर्पण किया जाता है, फिर देवताओं का पूजा, तो देवताओं को शीघ्र ही पूजा प्राप्त हो जाती है, ऐसी मान्यता है। ऐसी सती सावित्री ने भी ऐसे इसी तरीके से पूजा किया था। जब सत्यवान के पीछे पीछे उनको जाना था, नारद जी के बताए हुए तरीके से कि इस दिन इनकी मृत्यु होगी, तो उन्होंने सती सावित्री ने पहले क्या किया कि पहले पितरों का तर्पण, पूजन, दान सब कर लिया, उसके बाद उनके पीछे पीछे उस वट वृक्ष के नीचे गई, जिस वट पूजन से आज हम लोग वट वृक्ष का पूजन वट सावित्री जानते हैं, वहीं पर उनका प्राण लौटा था। तो ये बता रही हूँ मैं आपको विकल्प, ये सब कहानियाँ इसलिए बता रही हूँ कि पितरों का भी पूजा करें। जैसे कि अमावस्या तिथि दो बज के सत्तावन मिनट पर तेरह तारीख को समाप्त होगा, तो कोई भी पूजा जैसे कि दीपदान या कोई भी पूजा दान आपको इसके पहले ही कर लेना है। तो अगर इसका दान पूजन सभी, जैसे दीप दान करना है, जब अमावस्या तिथि ही खत्म हो गई तो रात को दीप दान करने का कोई मतलब नहीं है, तो सुबह ही आप दीप दान कर लें और जो भी आपको दान पुण्य करना है कर लें। अमावस्या तिथि की जो पूजा होती है पीपल में या तुलसी में, तो सोलह श्रृंगार सभी आप जो चीज़ें चढ़ाती हो, यानी कि जितनी बार जितने सालों में आप अमावस्या की जो फेरी लगाते हो, परिक्रमा करते हो, तो हर चीज़ें अलग-अलग होनी चाहिए। धान पान शुरू में, अंत में नमक, इसके बीच में कोई दो चीज़ें, जैसे मान लीजिए रेवड़ी बतासा, काजू किशमिश, चना लीची दाना, कुछ भी एक नहीं दो चीज़ें। और जैसे बताए कि 108 नहीं तो इक्यावन, इक्यावन नहीं तो सत्ताईस, सत्ताईस नहीं तो बारह, कुछ भी फेरे आप लगाएं।
और उसके अलावा ये तो फेरे लगाएंगे ही, जल का भी फेरा लगाया जाएगा, कच्चा सूत का भी फेरा लगाया जाएगा, जितने भी आप चाहें तीन बार लगा लें, पांच बार लगा लें, जो भी। लेकिन इसके अलावा भोग प्रसाद के अलावा भी श्रृंगार जरूर चढ़ाना चाहिए और वो श्रृंगार किसी वृद्ध सुहागन स्त्री को देकर उनको प्रणाम करें और उनसे आशीर्वाद लें मन में कि जैसे ये वृद्ध अवस्था तक सुहागन है, वैसे हम भी वृद्धावस्था तक और मृत्यु तक सुहागन ही रहें, ऐसा आशीर्वाद मांगना चाहिए। और भगवान श्री हरि विष्णु जी के मंत्रों का जाप करना चाहिए। विधिवत पहले आप पीपल का पूजा कर लें, फिर घर में रह के विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ, जो भी भगवान विष्णु जी की आरती पूजन जो भी हो, भागवत का कोई भी एक पाठ, ये सब करने से अति शुभता बढ़ जाती है somvati amavasya के। बहुत सारे लोग बोलते हैं फेरी हम लगा के भोजन कर लेते हैं। अमावस्या तिथि जैसे पूर्णिमा तिथि में बिना नमक के खाना खाते हैं, वैसे अमावस्या तिथि में अगर व्रत कर लें तो सोने में सुहागा। अब व्रत बोलोगे कि अमावस्या तिथि दो बजकर संतावन मिनट पर समाप्त हो गई तो हम पारण कर लें, ऐसा नहीं। व्रत का संकल्प पूरे चौबीस घंटा का होता है, सुबह से शाम तक, फिर अगले दिन आप पारण करें, व्रत कर लें तो जो तिथि का, जो पूजा का, व्रत का, दान का जो शुभता है वो अति बढ़ जाता है। तो मैं आपको बता रही हूँ कि इस बार तेरह नवंबर सोमवार के दिन somvati amavasya जो पड़ रही है, आप विधिवत जो पहले लोग व्रत कर रहे हैं कर सकते हैं, नया व्रत शुरू ना करें। सभी हमारे जितने बहनें हैं, भाई हैं, जितने सभी लोग हमारे Asan Zindagi से जुड़े हुए हैं, मैं यही कामना करती हूँ देवी दुर्गा से कि आप सभी स्वस्थ रहें, सुखी रहें, संपन्न रहें और Asan Zindagi के साथ बने रहें। देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।